Hello friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में आपको कॉलर नेक कोटि की कटिंग एंड स्टिचिंग करना बताऊंगी। इस कोटि को बनाने के लिए मैंने एक मीटर फैब्रिक का यूज किया है और यह फैब्रिक कॉटन का है। सबसे पहले हमें कपड़े को चार भागों में करना है। इस तरह कोटि की लेंथ रखी है मैंने पंद्रह इंच पर, एक इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा रखेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। यहाँ पर जो मार्क लगाना है हमें वो सोलह इंच पर लगाना है, बाजू में आएगा। लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी रख सकते हैं। शोल्डर की लेंथ लेंगे सात इंच पर। जहाँ पे हमने शोल्डर का मार्जिन लगाया है वहाँ से हम आर्महोल की लेंथ लेंगे साढ़े छः इंच पर। यहाँ पर हमें एक बॉक्स बना लेना है। बॉक्स बनाने के बाद आर्महोल में गहराई देंगे। जितने भी आपकी आर्महोल की लेंथ हो उसको हमें हाफ कर लेना है और जहाँ से हमारा हाफ हुआ है वहाँ पे हम गहराई दे देंगे। फ्रंट पार्ट में गहराई देंगे आधे इंच पर, अंदर की तरफ मार्जिन लगाएंगे और गहराई दे देंगे। शोल्डर का मार्जिन लगने के बाद नेक का मार्जिन लगाएंगे। सबसे पहले हम फ्रंट नेक की कटिंग करेंगे। फ्रंट नेक की विड्थ रख रही हूँ मैं तीन इंच पर और डीप में भी इसे तीन इंच ही रखा है। यहाँ पर हमें एक बॉक्स बना लेना है। बॉक्स बनाने के बाद नेक का शेप दे देंगे। इस तरह फिटिंग का मार्जिन लगाएंगे। फिटिंग में चेस्ट की लंबाई है बत्तीस इंच पर। बत्तीस का हमें यहाँ पर चौथा भाग लेना है। बत्तीस का चौथा भाग लेंगे आठ इंच पर और एक इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा रखेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। कमर का मार्जिन लगाएंगे सात इंच पर और यहाँ पर भी एक इंच एक्स्ट्रा रख लेंगे। इस तरह हमें इन मार्कों को एक दूसरे से अटैच कर देना है। बैक पार्ट को हटाएंगे और फ्रंट पार्ट में हमने जो मार्जिन लगाया था नेक का उसको कट कर देंगे। इस तरह हमें फ्रंट नेक को कट कर लेना है। उसके बाद बैक नेक को कट करेंगे। बैक नेक को डीप रख रही हूँ मैं आधे इंच पर और विड्थ रखेंगे तीन इंच पर।
और इस तरह गोलाई में शेप दे देंगे। जिस तरह हमने मार्जिन लगाया है, उसी के अकॉर्डिंग कटिंग कर देंगे। इस तरह हमें बैक नेक को कट कर लेना है। बाजू की कटिंग करेंगे। सबसे पहले हमें कपड़े को चार भागों में करना है। बाजू की लेंथ रखी है मैंने चौदह इंच पर, एक इंच यहाँ पर हम एक्स्ट्रा रखेंगे। आर्मोल की लेंथ लेंगे आठ इंच पर। जहाँ पे हमारे बाजू की खुली साइड है, वहाँ पे हम नीचे की तरफ मार्जिन लगाएंगे ढाई इंच पर और एक मार्जिन हम ऊपर की तरफ लगाएंगे तीन इंच पर। इन मार्जिनों को हमें इस तरह से बाजू का शेप दे देना है। इन मार्जिनों को एक दूसरे से मिला देंगे और मार्जिन के अकॉर्डिंग कटिंग कर देंगे। इस तरह हमें बाजू की कटिंग कर लेनी है। कटिंग करने के बाद stitching करेंगे। सबसे पहले हम फ्रंट नेक के दोनों पार्टों को अलग-अलग करेंगे। सेंटर से फोल्ड कर लेना है और जहाँ पे हमारा सेंटर है वहाँ से हम कट कर देंगे। दोनों पार्टों को अलग-अलग कर लेना है। उसके बाद शोल्डर को अटैच करेंगे। बैक पार्ट के ऊपर फ्रंट पार्ट को सीधी साइड तरफ रख देंगे, अंदर की तरफ रखेंगे। रखने के बाद सिलाई लगा देंगे। इस तरह हमें शोल्डर को अटैच कर लेना है। उसके बाद फ्रंट पार्ट में पट्टी लगाएंगे। मैंने यहाँ पर दो पट्टी ली है। इन पट्टियों की चौड़ाई रखी है मैंने एक इंच पर। इन पट्टियों को हमें सीधी साइड तरफ रखना है। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। इसी के अकॉर्डिंग हम दूसरी पट्टी को स्टिच करेंगे। सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। इस तरह हमें सिलाई लगा देनी है। एक पट्टी को मैंने यहाँ पर बनाकर तैयार कर लिया है। सबसे पहले हमें नाखून की हेल्प से पट्टी के ऊपर प्रेस कर देंगे। इस तरह पट्टी को हमें उल्टी साइड की तरफ डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है पूरे में। उसके बाद कॉलर को बनाएंगे। सबसे पहले हमें नेक को मेजर कर लेना है। एक कॉर्नर के ऊपर इंच टेप को रखेंगे और दूसरे कॉर्नर तक मेजरमेंट कर लेंगे। हल्के हाथों से मेजरमेंट कर लेना है।
मेजरमेंट करने के बाद जो नेक की लंबाई आई है वो साढ़े सत्रह इंच पर आई है। तो इसी के अकॉर्डिंग हम कॉलर की कटिंग करेंगे। कॉलर को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पेस्टिंग लिया है और अभी ये दो भागों में है। हमारे जो कॉलर की लंबाई आई थी वो साढ़े सत्रह इंच पर आई थी। इस पेस्टिंग को हमें तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है। इस पेस्टिंग की लंबाई रखी है मैंने बीस इंच पर और विड्थ रखी है इसकी पाँच इंच पर। जहाँ पे हमारे पेस्टिंग की फोल्ड वाली साइड है वहाँ पे हम मार्जिन लगाएंगे, नेक का मार्जिन लगाएंगे। नेक डीप हमने लिया था तीन इंच पर और जो नेक की विड्थ रखी थी हमने वो तीन इंच पर रखी थी। तीन को हमें डबल करना है। तीन का डबल होता है छः इंच पर। छः इंच पर मार्जिन लगा देंगे। इन दोनों मार्जिनों को हमें गोलाई में मिला देना है। इस तरह कॉलर की विड्थ रख रही हूँ मैं एक इंच पर। यहाँ पर पूरे में हमें एक इंच पर मार्जिन लगा देना है। इन मार्कों को एक दूसरे से मिला देंगे। उसके बाद कॉलर का मेजर करेंगे। इस तरह हमें कॉलर का मेजर करना है। हमारे जो कॉलर की लंबाई आई थी साढ़े सत्रह इंच पर आई थी। साढ़े सत्रह इंच को हमें आधा करना है। साढ़े सत्रह को हम आधा करेंगे तो नौ इंच दो पॉइंट होता है। तो उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर मार्जिन लगा देंगे और मार्जिन लगाने के बाद गोलाई में शेप दे देंगे। इस तरह शेप देने के बाद जिस प्रकार से हमने मार्जिन लगाया है उसी के ऊपर कॉलर की कटिंग कर देनी है। मार्जिन के ऊपर कॉलर की कटिंग कर लेंगे। उसके बाद फैब्रिक के ऊपर कॉलर को अटैच करेंगे। फैब्रिक को हमें उल्टी साइड की तरफ रखना है। इस कॉलर को हमें फैब्रिक के उल्टी साइड की तरफ स्टिच करना है। प्रेस की हेल्प से फैब्रिक के ऊपर पेस्टिंग को चिपका लेंगे। इस तरह हमें पेस्टिंग को चिपका लेना है। उसके बाद आधे इंच का मार्जिन छोड़ते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर दें।
इस तरह हमें आधे इंच का मार्जिन छोड़ते हुए फैब्रिक को कट कर लेना है। दूसरा फैब्रिक लेंगे। इस फैब्रिक को हमें सीधी साइड की तरफ रखना है और कॉलर को भी इसके ऊपर हम सीधी साइड की तरफ रखेंगे। दोनों की सीधी साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है। रखने के बाद जिस प्रकार से हमने कॉलर को कट किया था उसी के अकॉर्डिंग हमें आधे इंच का मार्जिन छोड़ते हुए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है। इस तरह हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है। उसके बाद हम सिलाई लगाएंगे। जिस कॉलर में हमारा पेस्टिंग लगा है उस कॉलर के कॉर्नर को हमें इस तरह फोल्ड करना है। दोनों कॉर्नर को हमें फोल्ड कर देना है। इस तरह कॉर्नर से सिलाई लेते हुए पेस्टिंग से दो पॉइंट की दूरी पर दूसरे कॉर्नर तक सिलाई लगा देंगे। इस तरह हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद यहाँ पर हम छोटे छोटे कट लगा देंगे। इस तरह हमें कॉलर को तैयार कर लेना है। कोटि को उल्टी साइड की तरफ रखेंगे और इस कॉलर को हमें उल्टी साइड की तरफ स्टिच करना है। जिस कॉलर में हमारा पेस्टिंग लगा है उसको हमें छोड़ देना है और जो दूसरा कॉलर है हमारा उसको हमें स्टिच करना है। कॉलर को हम किस प्रकार से स्टिच करेंगे वो मैं आपको सिलाई मशीन पर अटैच करना बताऊंगी। जिस कॉलर में हमारा पेस्टिंग लगा है अटैच नहीं करना है। एक कॉर्नर पे रखते हुए कॉलर को दूसरे कॉर्नर तक अटैच कर लेंगे। इस तरह हमें एक कॉर्नर से लेकर दूसरे कॉर्नर तक कॉलर को अटैच कर देना है। उसके बाद कोटि को सीधी साइड की तरफ करेंगे और कॉलर को भी हमें सीधी साइड की तरफ करना है। जिस कॉलर में हमारा पेस्टिंग लगा था उस कॉलर को हमें डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। एक कॉर्नर से डबल फोल्ड करेंगे और दूसरे कॉर्नर तक सिलाई लगा देंगे।
इस तरह हमें नेक पर कॉलर को अटैच कर देना है। कॉलर को अटैच करने के बाद बाजू को अटैच करेंगे। कोटि को हमें सीधी साइड तरफ रख देना है और बाजू को भी इसके ऊपर हमें सीधी साइड तरफ रखना है। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद बाजू को नीचे से आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। इसी के अकॉर्डिंग हम दूसरी बाजू को स्टिच करेंगे। उसके बाद कोटि में हम लेस लगाएंगे। जहाँ पे हमने फ्रंट पार्ट में पट्टी को स्टिच किया था उस सिलाई के ऊपर हमें लेस को रख देना है और कॉलर के ऊपर वाली साइड की तरफ लेस को हमें स्टिच कर देना है। उसके बाद बाजू में लेस का यूज करेंगे। जहाँ पे हमने सिलाई लगाई थी वहाँ पे हम लेस को रख देंगे और सिलाई लगा देंगे। इस तरह रख देंगे और सिलाई लगा देनी है। इसी के अकॉर्डिंग हम दूसरी बाजू को तैयार करेंगे। इस तरह हमें कॉलर के ऊपर वाले साइड में लेस को अटैच कर देना है। उसके बाद दूसरी लेस लगाएंगे। आधा इंच का स्पेस छोड़ देंगे। कॉलर के चारों ओर लेस लेते हुए हमें दूसरे पार्ट में भी लगा देनी है। इस तरह हमें कॉलर के चारों ओर लेस को अटैच कर देना है। लेस लगाने से हमारे जो कॉलर में सिलाई आई थी वो नहीं दिखेगी। उसके बाद फिटिंग में सिलाई लगाएंगे। जितने भी आपकी फिटिंग का मार्जिन हो उसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर मार्जिन लगा देना है और मार्जिन के अकॉर्डिंग सिलाई लगा देंगे नीचे बॉटम तक। इस तरह हमें फिटिंग में सिलाई लगा देनी है और नीचे बॉटम पार्ट को आधे इंच की दूरी पर डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है पूरे में।